पवन जी के भी नीजी जीवन में इनके पतनीन के साथ हैं यादव जो होते हैं ना अगर थूल-थूल कहिए गलेदा आ कहिए गा तो पवन सिंग होंगे आजादे स्मार्ट बोड़ी के बात कि जाए तक है लल्यादव के है देसिला गाय कहा जा रहा है उसके बाद कहा जा रह हो रहा है तो कि भाई बहन का रिष्टा है अब पता ने उनके भाई बहन के रिष्टे में एक अदम गदहा के तरह सुतल रहता है खाली दिन बर तो जगना तो पड़ेगा और इतना ही जब पावर था ना पागल हो आप ही के घर के आसपास आगल-पागल कुछों बोलते र सब्सक्राइब भोजपुरी सुपरस्टार संतो सरनुयादव इसमें भोजपुरी गाइका को देशला गाय बहन से तुलना किया जा रहा है दूद का भी बात किया जा रहा है आप इस चीज़ को किस नजरिया से देखते हैं अग कि सब पोलिटिकल यह श्टंट है भाजपा कि अश्टार प्रचारक है वो देशिला गाय कहा जा रहा है उसके बाद कहा जा रहा है कि हमारा नजर खराब हो रहा है तुम्हारे उपर नजरिया नजरिया कुछ अलग है अलग है पावन सिंग्जी ठीक भाजपा के पढ़ान मंतरी नरेंदर मोदी जी के नक्सर कदम पे चल गया है नरेंदर मोदी जी के भी निजी जीवन में उनकी पतनी आज है उनके साथ नहीं है ना सेम चीज पवन जी के साथ है पवन जी के भी निजी जीवन में इनकी पतनी इनके साथ है नहीं है भाजपा स पूरा संस्कार या संस्कृति अपने अंदर पी गए है घोट गए है आज बोलने लगे ना हो कि मैं चार दीन से सोया नहीं तो जगना पड़ेगा खेसारी जगा दिया किसारी लालिया तो जगाने का भी काम करते हैं होता है कभी कभी मान लिजिए कि जब घर में घर में जब लुदू को बेटा होता है अगर मान लिजिए की बेटा अगर बिल्कुल आलसी हो गया है असा मेज़िक के पास होती है औरतना ही जब भुजपुरी को आठवे निसुची में काई नहीं सामिल करा लिए कहते हैं जहां से गईबह उहां से पवन में किनाम आई अपना कुछो का सकते हैं लोग आगल-पागल कुछो बोलता है लोग तो उसके बात प्याप भरुसा करते हैं पागल हैं हम पागल थोड़े कर रहे हैं अगर आप ही के जूला मुनी रखले बाड़ उखूला रस बूला लग का था किसका ट्यून था खेसारी जी का था के करा खाती करब करब भॉजी अभगी के परब सहीं आरव गए लिया ना तब पावन जी तो खेसारी जी के लग किर पर चल दिये पावन सिंग के लग पर भोजपुरी कलाक में यहिंट रहाना है और जैसे मोडी जी पूरा क्रेडिट अपने आप में लेते हैं वैसे ही पवन सिंग वो सोचते हैं कि पूरा क्रिजिट जो है वहां अपने आप में ले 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 गीत कौन लिखा जाही दक्तर ने संगीत कौन दिया बिनाय बिनायक ने अखाली नाम पवन सिंग का है बोचपुरी में बोडी के लेकर भी लगातार व फवेंसिंग को है आजादे और स्मार्टो बड़ी धार जविव होन पहुंचाया उसको बुलाजर आंब अपने पास खडया करते हैं उसको बुलाजर करपक्र को सांच अरो प्रफ़न संग घर हा रहा इंडरस्डि एको तो जा रहे हैं साइड होते जा रहे हैं इससे चले जाएंगे पावर आश्टार है पावर कवो खतम होई परवंट सी खुद ही नहीं बोलते हैं खुदे कहा देगा बिलारसी अर्थमान लिजेगा अच्छा का कि जेगा उसको पगलपने कोई और है कुछ हम कवला से हुई सब उलूल जूलूल बात है इस सब जिसको जकरायास तक बोली ही ना आया वही सब बात बोल करके ना किस्वों अपने आपको लाइम लेट में रखेगा एक मिनिट बात करने का है कैपिसिटी एक मिट बात नहीं कर पाएगा पवन सिंग के पुरा भाजबा के लोग को हम कर रह को इस चीज पी आप क्या बोलना चाहिए यह तो हमेशा कलाकारों में पहली बार खेसारी जी ही शुरू किये इस सिस्टम को पवन जी भी बाद में निभाए हो उसको लेकिन यह निभाते रहना चाहिए जब आपको पास पैसा है तो कोशिश किजिए कि लोगों को मत करें से लेकिन सर जाते जाते इस चीज को एक बार आद दोहराना चाहेंगे इस सवाल सब कट रहें कि जो पवन सिंग ने नुपमा यादव को देशला गायब है इस तूद के बारे में भी बात किया गया है और आप एक भोचपुरी कलाकार है भोचपुरी कलाकार के नाते कुछ ब हार कार्ड देखावे कि कौन कार्ड देखावे ओकरा से मतलब ना है जो है पूरी दुनिया जानती है यादव नहीं है सचाई छुपता नहीं है सचाई छुप नहीं सकती बनावट के उसलों से खुसबुआ नहीं सकती कागज के फुलों से जो यादव जो होते हैं ना पता धेला मारना हमारे योग अब काम नहीं रहा।